हेलो फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों को Mirror Ajustment का काफ़ी परेशानी होती है। चलो आज देखते हैं कि Mirror Ajustment कैसे करें और कैसे पोजीशन करें। अब ये मैंने जानबूझ के आड़ा टेढ़ा Adjustment करके रखा है ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि कैसे क्लियरली Adjustment कर सकते हैं मिरर। दोनों साइड के मिरर मेरे मतलब फेस के यहाँ पर मैं कैमरा लाकर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कैसे Adjustment करते हैं, ताकि आप भी समझ सके कि कैसे एडजस्ट करना है। दोनों मैंने मिरर आड़े टेढ़े प्लेस करके रखे हैं। तो चलिए अब पहले हम राइट साइड का मिरर एडजस्ट करते हैं। अब मैं तो नॉब से कर रहा हूँ, किसी किसी के इसमें नॉब होगा या नहीं होगा, तो मैं तो अभी नॉब से कर रहा हूँ। आपके इसमें अगर नॉब हो तो ऐसे करें, नहीं हो तो हाथ से भी एडजस्ट कर सकते हो। तो जैसे कि अभी मैं पहले राइट साइड का मिरर एडजस्ट कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं अभी दोनों हैंडल दिख रहे हैं। तो अभी जैसे बाहर पुश कर दीजिए, बाहर पुश करने के बाद अभी भी दोनों हैंडल दिख रहे, बट थोड़ा सा ऊपर कर दीजिए। अब ये कॉर्नर आ गया, अब थोड़ा सा और बाहर चला गया। अंदर आने के बाद अब मैं एडजस्ट करता हूँ, ये देख रहे हो अब एल कॉर्नर में नीचे मुझे आगे वाला हैंडल दिख रहा है। तो ये है आपकी प्रॉपर Adjustment. उससे क्या होगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर व्यू होगा और ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट होने के कम चांसेस होते हैं। हंड्रेड परसेंट तो कम नहीं होंगे, बट काफ़ी हद तक कम होंगे। ऐसे आप एडजस्ट करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आप व्यू पीछे का देख पा देख सकते हो। सिमिलरली आपको लेफ्ट साइड का मिरर भी एडजस्ट करना है। अब मैं दिखाता हूँ लेफ्ट साइड का मिरर एडजस्ट करके। सेम आप जब मिरर लेफ्ट साइड का मिरर एडजस्ट करोगे, आपको दोनों हैंडल देखने चाहिए पहले। दोनों हैंडल देखने के बाद ये देख देख सकते हो यहाँ पर एक कॉर्नर में एल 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 कॉर्नर में मैं उंगली से दिखाने की कोशिश करता हूँ, एल में आपको आगे वाला हैंडल दिख रहा है। उससे क्या होगा, आपको अच्छे से प्रॉपर व्यू मिलेगा और एक्सीडेंट होने के भी चांसेस कम होते हैं। सिमिलरली आप I R V M भी एडजस्ट कर सकते हो। अब ये तो हो गया अपने O R V M adjustment और same I R V M भी आपके हाइट या सीट एडजस्ट के हिसाब से आप देखने के लिए कोशिश कर सकते हो। पूरा पीछे का व्यू आने की कोशिश कर लेने की कोशिश कर सकते हो और उस तरीके से आप एडजस्ट करो। सिमिलरली अब मुझे तो पूरा व्यू आ रहा है तो अब मुझे एडजस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं, बट ORVM तो एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। जब भी आप शुरुआत की ड्राइव लो या किसी और ड्राइवर ने गाड़ी चलाई हो और आप चलाने के लिए लेते हो तो उस time O R V M check करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप समझ चुके होंगे कि कैसे O R V M से एडजस्ट करना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please do like, subscribe to my channel. Thank you.